एनर एनेकु ए घारों अंतराष्टिय महासवाले नया कारिय समिती चयन गरनेशा। अदक्से पतका लागी चार आकंचिले प्रतिस पर्दा गर देशन। बिहिबार मद्दान उने भाईपची उवेर दुआर हरु भने प्रचार प्रचार मा ब्यस्त देखिये काशन। समापन गरने तो यारी चार। स्थल में अनलाइन भोटिंग को ववस्ता गरिये को प्रवक्ता साब को टाले जानकारी दिये। मतदान मेती नजी किये संगे उमेद्वार हरु प्रचार पसार मा बेस्त देखिये काशन। अधिकांग्स उमेद्वार हरुले एनर एनलाई राजनिती मुक्त बनावने देखिली एर बिदेस्मारवाई का नेपाली हरुको होक हित्मा काम गरने दावी करे काशन। बिक्रिति उरुषन, भिसंगत उरुषन इनला महिले रुपांतरन गर अगाडी बढ़ने चुँद यसमा आईले देखिये को जुन समस्या आवरुछा महिले ग्राउड देखिये काम गर राय कुछुद यह अलिकदी आमरवीज मा समस्या बनेगो शंस्ता ले धेरे काम अर अगाडी को अगराज़र ले देरे यो अबस्तानास लियाऊनों को लागी अगराज़र को देरे धुलो भूमी काच्छा तरह पनी अब यो समय अंचार अगाडी बढ़ाउन परचा कतिपए उमेद्वार ले बने नेपाल मा लगानी बेत्राउन पहल गरने र बिदेसमारवाई का नेपाली हरुको पेसागत हो खीत का लागी लोडने प्रती वदता जना आएगा छन संस्ता का कुडार बारे ले आउनोंचा के इसके आधार मा चाहीं मो भावार संस्ता का लागी लागी काम करने बने मेर आधार बहुकर ले करदा खरी वालाई अमुल डेलिकेट साथ हो ले आपना अमुली मोध दियरा उपाधास बनावनोंचा तीन्तेई बर्ग लाई एक ठामा ले आएर यो तीन्तेई बर्ग को भावना रा सद भावला एक ठामा ले आएर मत्र एनरन एक अता हुन्छा बनने मेरो चैं दृद्ड संकल्पशा ये नार ये न एको अधियकसे पहत का लागी चार आकांगशिले प्रतिस्फ़दा कर देचन महादी बेशनमा अधियकसे दोय बलत्र केसीर रवीना थापा उपा अधियकसे दोय आरके शर्मार महस्त्रेस ले अधियकसेमा उमेदवारी मनुन्वाइन गराएका शन यनारेन हरुले आफुलाई सोतंत्र सस्ता भाय को दावी गरनी गरी पनी दल हरुबात प्रभाब मक्त होनी हुना सकी का सैनन अधी एक सेक उमेद्वार को कुरा गरदा पनी तीन ठुला राजनेतेक दल हरुली उनी हरुलाई च्याप दे आये का छन चार उमेद्वार मद्य डाक्टर केसी नेकपा ये माले नेकत हुन भने थापार अश्ट्रेस्च दुवै नेपाली कांग्रेस नेकत मानी चन तेसे गरी सर्मालाई माववादी केंद्र को साथ छ राजनेतेक दल को प्रवाब कई कारण पच्छिल्लो समय यनारेनेमा बिविन्न किस्यम का विवाध हरु बिध्यमान छ यदपी बर्तमान नेत्रितो केई पहलमा गईरावासिये नागरेक ताको ववस्त कार्णोयन मा आयकोमा भने धेराईले योकारियेको मुक्त कंचले प्रशम सागरेका सन्न।